Good morning guys, आज हम बात करने वाले हैं व्हील अलाइनमेंट की और Wheel Balancing की। अमूमन लोग का मानना है कि चार या पाँच हज़ार किलोमीटर पे आपको अलाइनमेंट और बैलेंसिंग कर लेनी चाहिए। ये बात बिल्कुल थोड़ी बहुत सही भी है और नहीं भी है, वो मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा क्यों। और अगर टाइमली या प्रॉपरली अलाइनमेंट या बैलेंसिंग नहीं हुआ तो टायर जल्दी से वेयर आउट हो जाते हैं। जैसे कि आपको आगे वीडियो में दिखेगा, वन साइड का पोर्शन है वो घिंचाएगा, इधर लेफ़्ट का या राइट का, या फिर मिडिल साइड का पोर्शन ज़्यादा घिसेगा, इसलिए Wheel Balancing और अलाइनमेंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि आप वीडियो पे देख पा रहे हैं, ये बिल्कुल आइडियल सिचुएशन है जहाँ पे आपका कैम्बर और टो बिल्कुल ज़ीरो होगा। ये परफेक्ट कंडीशन है जैसे आपको नई गाड़ी पे मिलता है। और अगर गाड़ी आपकी बम्पर पे या गड्ढे पे बहुत ज़ोर से टकराती है तो ये नेगेटिव कैम्बर या टो इनकी सिचुएशन हो सकती है। इस सिचुएशन में जो टायर का अंदर का पोर्शन है वो बहुत जल्दी वेयर आउट, बहुत जल्दी घिस जाता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। और इसी तरह से अगर आपका पॉजिटिव कैम्बर है या फिर टो आउट की सिचुएशन है, इस केस में जो टायर है वो बाहर की तरफ घिस जाता है और टायर बहुत जल्दी वेयर आउट हो जाते हैं। जैसे कि देख पा रहे हैं अंदर की तरफ बिल्कुल सही है और बाहर का जो पोर्शन है काफ़ी ज़्यादा घिस गया है, ये पॉजिटिव टो आउट की कंडीशन में। चलिए आप समझ लेते हैं कि जो अलाइनमेंट की कंडीशन कब आती है। जब आपकी गाड़ी लॉन्ग रन पे धीरे धीरे चलती है, चार या पाँच छः सात हज़ार किलोमीटर, ये डिपेंड करता है कि रोड की कंडीशन कैसी थी, कितने बम्प पे आपकी गाड़ी चली है, उसके बाद धीरे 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 से वेयर आउट होता है और जो अलाइनमेंट की सिचुएशन आती है। ये पहली कंडीशन। और दूसरी कंडीशन तब आती है या जब आप गाड़ी पार्क कर रहे होते हो या गाड़ी गाड़ी का जो कॉर्नर है कहीं पे टकरा गया, या फिर आ, आ, किसी बम्पर पे आपकी गाड़ी ज़ोर से टकराई है, किसी गड्ढे पे ज़ोर से टकराई है, तो हो सकता है कि तीन चार हज़ार चलने से पहले भी आपको अलाइनमेंट कराने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आपके जो टायर हैं जल्दी वेयर आउट ना हो। और जो मेरी गाड़ी करीब साढ़े आठ हज़ार चल चुकी है, ये तो पहली बार मुझे जब स्टीयरिंग थोड़ा सा हल्का सा, बहुत हल्का सा लग रहा था कि लेफ़्ट की तरफ जा रही है, तब आ, मैंने सोचा कि चलो इसको अलाइनमेंट और Wheel Balancing करा लेते हैं। ये पहला एक्सपीरियंस होगा, पता भी चल जाएगा कि क्या-क्या होता है। वो ही मैं आपको शो करना चाहता था कि वीडियो में अलाइनमेंट कैसे होता है, बैलेंसिंग कैसे होती है। और चारों टायर पे ये सेंसर लगाए जाते हैं और सेंसर लगाने के बाद जो, जो इसकी रीडिंग है अलाइनमेंट की, वो मशीन पे शो करती है कि उसकी कंडीशन क्या है। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है ये कंडीशन है, टो की कंडीशन देखिए, जो रेंज है forty five to twenty five है, लेकिन अभी minus thirty to minus one thirty दिखा रहा है। ये हर गाड़ी का जो अलग-अलग हुआ, जैसे ये सेंसर फिट करते हैं उसके बाद गाड़ी का जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाला जाता है कि कौन सी गाड़ी है, स्विफ्ट है, टियागो है या फिर एसयूवी है, उसी हिसाब से जो कंपनी ने जो डिटेल्स दिए होंगे कि यहाँ पे टो की और कैम्बर कितना होगा, वो डिटेल्स यहाँ पे आ जाता है। उसी हिसाब से अलाइनमेंट और बैलेंसिंग यहाँ पे की जाती है।
और जैसे मैंने पहले मेंशन किया था कि मेरी गाड़ी थोड़ी लेफ़्ट हैंड साइड भाग रही थी, तो रीडिंग पे भी शो कर रहा है कि लेफ़्ट हैंड साइड का जो कैम्बर है और टो है वो आउट ऑफ रेंज है। उसी को टेक्नीशियन ठीक करेगा और सुनते हैं कि वो क्या बताते हैं हमें कैसे ठीक होगा और अलाइनमेंट कैसे की जाती है।
ये ये वाला बोल्ट है ना, इससे एडजस्टिंग होती है, इससे टायर अंदर और बाहर होता।
हम्म। अच्छा।
इससे ये अभी अंदर है, ये अंदर से किनारे दबा रही है यहाँ से।
अच्छा।
हाँ, ये अब आप हम इन्हें ऐसे करेंगे ना तो ये बीच में आ जाएगा, सीधा हो जाएगा, फिर यहाँ पे सीधे चलेगा टायर।
अच्छा। जी।
बीस से लेके एक डिग्री के बीच में रखना पड़ता है।
हम्म।
अभी हो गया पैंतालीस छियालीस, दोनों बराबर बराबर।
अच्छा।
ग्रीन हो गया ऑटोमेटिक।
हाँ।
ये आपका येलो हो रहा है अभी, आउट अलाइनमेंट।
अच्छा। तो ये कास्टर, कैम्बर और टो क्या होता है?
ये भी बड़ी गाड़ियों में होते हैं। वैसे आपने कैंसर ओके ज़ीरो ज़ीरो है, ओके बिल्कुल।
सही है मतलब। अच्छा, कैम्बर में प्रॉब्लम थी, वो सही हो गया, अब टो में है।
हाँ जी, वो हो गया। टोल का मतलब अलाइनमेंट होती है।
अच्छा, टो अलाइनमेंट होती है।
हाँ, ये कैम्बर होते हैं, ये गड्ढे वड्ढे में जाने से टायर अंदर हो जाता है, ये बाहर हो जाता है, फिर हमें बीच में रखना पड़ता है टायर।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
ये वो कैम्बर हो गया।
अच्छा।
तो अलाइनमेंट तुम्हारी आपकी ऐसे टेढ़ी, इसे सीधी करनी है,
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, वो वो अभी करोगे आप?
वो आप करेंगे
और अलाइनमेंट करने के लिए स्टीयरिंग को लॉक कर दिया जाता है ताकि जब अलाइनमेंट होती है तो स्टीयरिंग इधर उधर ना हो और अलाइनमेंट बिल्कुल सही तरीके से हो जाए।
जॉइंट।
अच्छा।
और वैसे इसे कहते हैं स्टेयरिंग की रोड।
अच्छा।
हम लोग कहते हैं प्राइवेट बंदे की स्टेयरिंग की रोड है।
अच्छा।
इससे टायर की अलाइनमेंट होएगी।
सॉरी। अच्छा।
ये चूड़ी की
कौन सी वाली?
ये वाली जो रोड है, हम इस बोल्ट को खोलेंगे अभी, फिर इधर से एडजस्टिंग होएगी इसे घुमाने से।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
माइनस में भी होती है, माइनस में चूड़ी खुलेगी और प्लस में टाइट होएगी।
अच्छा। अच्छा।
वो देख रहे हो ना आप, माइनस दो डिग्री अट्ठारह।
हाँ। हाँ हाँ।
अभी अभी हम यहाँ से खोलने वाले हैं।
दिख रहा है आपको? और फाइनली यहाँ पे अलाइनमेंट हो चुका है। आपको छः महीने की वारंटी मिलती है। अगर छः महीने के अंदर अलाइनमेंट आपका आउट होता है तो शॉप वाला दोबारा से आपकी अलाइनमेंट करेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। अब अलाइनमेंट होने के बाद Wheel Balancing की बारी है। और छोटे कारों की तरह जो टियागो है वो भी फ्रंट व्हील ड्राइव है, तो इसका जो इंजन है वो आगे लगा हुआ है, तो फ्रंट का जो टायर है वो जल्दी घिसते हैं अगर आप कंपेयर करें पिछले वाले टायर से। तो Wheel Balancing के लिए ये लोग जो पिछला वाला टायर है वो निकालते हैं, उसको Wheel Balancing करते हैं, फिर उसको फ्रंट वाले पे लगाते हैं और जो फ्रंट वाला जो टायर है वो निकाल के Wheel Balancing के बाद जो रियर के जो टायर्स हैं उन पे लगाया जाता है। और जो आपको वीडियो पे दिख रहा है ये Wheel Balancing की मशीन है। टायर को इस पर लगाया जाता है, उसके बाद उसको घुमाया जाता है। तो मशीन डिटेक्ट करता है कि जो Wheel Balancing के वेट है या टायर के आउटसाइड वाले पोर्शन पे लगेगा या फिर इनसाइड वाले पोर्शन पे लगेगा। यहाँ पे एक ही मेरा सवाल है कि जब ये लोग Wheel Balancing करने से पहले जो टायर को घुमाते हैं, उससे पहले जितने भी पहले वेट लगा रहता था टायर पे वो सब निकाल देते हैं, फिर दोबारा से व्हील उसको वेट को लगाया जाता है। तो मेरा सवाल ये है कि क्या सब जगह ऐसे ही होता है? जैसे इसने देखिए वेट पहले निकाल दिए, उसको चेक करने से पहले दोनों साइड के वेट निकाल दिए हैं, जैसे कि आपको वीडियो पे दिख रहा है। उसके बाद उसको रोटेट किया है। अब ये टायर जब रोटेट होता है तो ये बताता है कि Wheel Balancing की ज़रूरत कहाँ पे कितना वेट लगना चाहिए, या तो इनसाइड या आउटसाइड। जैसे कि आपको दिख रहा है इनसाइड आपका पाँच का वेट लगेगा और आउटसाइड पे थर्टी फाइव का वेट लगेगा। तो ये वेट लगाने के बाद दोबारा रोटेट करेगा, ये ज़ीरो ज़ीरो शो करेगा, इसका मतलब कि Wheel Balancing इसकी हो गई है। तो मेरा सवाल ये है कि जो पहले वेट लगे हुए थे वो उसने पहले निकाल दिए चेक करने से पहले। मेरे हिसाब से उसको पहले वेट निकालने से पहले चेक करना चाहिए, वेट के साथ उसको रोटेट करना चाहिए ताकि ये दिखाए कि कहाँ पे है। एक्चुअली जो वेट लगते हैं उसका अलग से चार्ज लगता है वेट का, तो मुझे लगता है कि उसकी वजह से इन्होंने वेट पहले निकाल दिया। सब जगह ऐसा होता है या फिर यहीं पे ऐसा हुआ। अगर मैं नेक्स्ट जो Wheel Balancing कराऊंगा, एम आर एफ पे कराऊंगा, तो वहाँ पे शायद क्लियर हो जाएगा कि प्रोसेस क्या यही है या फिर इन्होंने जो बैलेंसिंग के वेट, जो वेट लगते हैं यहाँ पे, उसका अलग से चार्ज के लिए इन्होंने पहले वो निकाल के रख दिए थे। और जो ये सेकंड टायर है उस पर देख रहे हो कि इनसाइड पे ज़ीरो मतलब कोई भी वेट नहीं लगेगा और आउटसाइड पे ट्वेंटी फाइव का वेट लगेगा। और इस टाइप से चारों जो टायर हैं उसमें वेट की जो रिक्वायरमेंट होगी अलग-अलग होगी और जो वेट के पैसे हैं अलग से चार्ज होते हैं और जो Wheel Balancing है उसका चार्ज अलग से लिया जाता है। और जैसे कि पहले मैंने मेंशन किया था, जो पिछले टायर वाले इनको Wheel Balancing करने के बाद आगे वाले टायरों से रिप्लेस किया जाएगा और जो आगे वाले टायर हैं बैलेंसिंग के बाद उनको पीछे वाले टायर पे लगा दिया जाएगा, ताकि जो आगे का टायर थोड़ा घिसा रहता है वो पीछे यूज हो जाए और पीछे का जो कम घिसा रहता है वो आगे वाले फ्रंट वाले पोर्शन पे लगा दिया जाए, ताकि जो टायर यूनिफॉर्मली घिसे चार के चार टायर। और जैसे वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको मेंशन किया था, बहुतों का मानना है कि जो टायर अलाइनमेंट और बैलेंसिंग है तीन चार पाँच हज़ार पे कर लेना चाहिए, लेकिन आ, मेरी जो गाड़ी की Wheel Alignment और बैलेंसिंग हुई है साढ़े आठ नौ हज़ार किलोमीटर पे हुई है और टायर की कंडीशन बिल्कुल सही है, क्योंकि मैं टाइम टाइम पे टायर वगैरह चेक करते रहता था और मुझे लगा नहीं जब चलाते समय कि Wheel Balancing और अलाइनमेंट की ज़रूरत है। तो ये आपको डिसाइड करना है, जब भी आपकी, आपको लगता है कि आपकी गाड़ी लेफ्ट हैंड साइड या राइट हैंड साइड भाग रही है या फिर बैलेंसिंग सही नहीं है, तभी आपको Wheel Balancing और अलाइनमेंट करनी चाहिए। और सबसे ज़रूरी है कि आपको टायर ज़रूर चेक कर लेना चाहिए।
तो अलाइनमेंट और बैलेंसिंग के बाद गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट चल रही है। अगर जो कैम्बर है पॉजिटिव या नेगेटिव है, या टो पॉजिटिव या नेगेटिव है, तो जो टायर का जो कांटेक्ट है सड़क के साथ थोड़ा कम हो जाता है, तो ब्रेकिंग भी थोड़ी कम हो जाती है, तो थोड़ा रिस्क रहता है। और कभी भी आपको लगे कि आपकी गाड़ी की बैलेंसिंग या अलाइनमेंट थोड़ी लेफ्ट हैंड साइड भाग रही है, राइट हैंड साइड भाग रही है, तो प्लीज़ उसे चेक करा लीजिएगा। मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लेके आता रहता हूँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे नेक्स्ट वीडियो तक आपसे फिर मुलाकात होती है। Till then, thank you, take care yourself, be humble, bye bye and take care.